जय हिंद दोस्तों, Rama mathmasti youtube channel में आपका स्वागत है। चलिए ले चलते हैं आपको क्लास की ओर और, और इस क्लास में हम लोग सीखेंगे कि sscgd में एक क्वेश्चन है जो बार बार आ रहा है। math में एक क्वेश्चन है sscgd में बार बार पूछ रहा है। ये है इस टाइप का क्वेश्चन, 0.2 पे बार लगाओ। ये सिंपल हो गया, इसे थोड़ा लेंदी पूछ रहा है तो उसको भी बताएंगे। पहले हम लोग सिंपल से सीखते हैं, ठीक है। इसको सीखने के लिए ये ट्रिक सीखना होगा। ज़ीरो पॉइंट अगर P पे बार लगा हुआ है तो हम लोग इसको लिख सकते हैं P by nine. अगर ज़ीरो पॉइंट पी क्यू दोनों पे बार लगा हुआ है तो हम लोग लिखेंगे पी क्यू, जो ऊपर दिया हुआ ये उसको लिख देंगे, और जितना पे बार लगा हुआ है उतना बार नाइन नाइन लिखेंगे, यानी दो संख्या पे बार लगा दो बार नाइन नाइन लिख देंगे। उसके बाद देखो यहाँ zero point P Q R है और क्यू आर पे बार लगा हुआ है, तो हम लोग पहले सबसे पी क्यू आर को लिखेंगे। दो संख्या पे बार लगा हुआ है, दो बार नाइन, एक संख्या पे नहीं लगा हुआ एक बार जीरो लिख दो। तो ये हुआ आपका ट्रिक। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे ज़ीरो पॉइंट टू है, ये क्वेश्चन है, इसको अगर सॉल्व करना है इस टाइप से तो क्या करेंगे, टू लिखेंगे और एक संख्या एक पे बार है यानी नाइन, टू बाई नाइन हो गया आपका आंसर। अगर सेकेंड नंबर क्वेश्चन लेते हैं, ज़ीरो पॉइंट फाइव है, इस पे बार लगाया हुआ है, हम लोग लिखेंगे five by nine. Question number third यहाँ पे ले लेते हैं, ज़ीरो पॉइंट नाइन है, इस पे बार लगा हुआ है, इसको हम लोग क्या करेंगे, नाइन है नाइन लिख दो, एक संख्या पे बार है इसलिए एक नाइन, ये से ये कट जाएगा, वन आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं सेकेंड टाइप। ये ये फर्स्ट देख लिए, अब सेकेंड टाइप देखते हैं कि अगर दो संख्या हो, पॉइंट के बाद दो संख्या हो और दोनों संख्या पे बार लगा हुआ हो, पॉइंट के बाद दो संख्या हो और दोनों पे क्या लगा हुआ हो, बार लगा हुआ, तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, दोनों संख्या को लिख लेंगे, बट्टा में दो संख्या पर बार लगा हुआ इसलिए दो बार नाइन नाइन लिखेंगे। अब ये कटेगा नहीं, इतना ही हो गया आपका आंसर। एक और ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर है, इस पे बार लगा हुआ है, फाइव और फोर को लिख लो, दो संख्या दोनों पे बार लगा हुआ है, ऐसा लिख दें। अगर ये है ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री है, इस पे बार लगा हुआ है, तो क्या करेंगे, नाइन थ्री लिखोगे और दोनों संख्या पर बार है इसलिए दो बार नाइन नाइन। इसको काट सकते हो, थ्री से कितना बार में, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, ये कटेगा कितना बार, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, यानी thirty one by thirty three आपका हो गया आंसर। अब हम लोग नेक्स्ट टाइप यानी थर्ड टाइप सीख लेंगे, उसके बाद किसी भी क्वेश्चन को इस टाइप के क्वेश्चन को बना सकते हैं। ये रहा आपका नेक्स्ट टाइप। Zero point two four three दिया हुआ है, इस पे बार लगाया हुआ है, ये है three, zero point four three two four three, इस पे बार लगाया हुआ है। क्या करेंगे, कितना संख्या है, तीन, टू फोर थ्री, कितना, दो संख्या पे बार लगा हुआ है, दो बार नाइन है, एक संख्या पे बार नहीं लग रहा था उसके बदले जीरो लिखते हैं। ये हो गया आपका आंसर। SSC GD तेरह तारीख को पूछा था कि zero point nine six nine three four, इस पे सिक्स नाइन थ्री जीरो, इस पे बार लगाया हुआ था तीन संख्या पे, ठीक है। इसको कैसे बनाएंगे, पहले ऊपर जितना संख्या लिखा हुआ है लिख दो, लिख दिए। अब क्या करेंगे, जितना संख्या पे बार लगाया उतना बार नीचे नाइन, एक दो तीन पे बार लगा हुआ तीन बार नाइन लिख दो, सिक्स इस पे बार नहीं लगा हुआ इसलिए यहाँ पे जीरो लिख, ये जीरो से ये जीरो कटेगा और कटेगा कटेगा, तीन दूना छः, तीन तिहाई नौ, तीन एकम तीन, तीन से काट दी, इसको भी तीन से काटेंगे तो तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, यानी two three one by three three three, ये हो गया आपका आंसर। और इस टाइप के क्वेश्चन और पूछता है, अगर इसको ऐड में दे दिया तो क्या करेंगे, जैसे कि ऐड में दे दिया आपको zero point two plus zero point three plus zero point four, ये सब पे बार लगा हुआ है। क्या करेंगे, टू बाई एक संख्या पर बार लगा इस nine, three by nine plus four by nine, ये सारा का एलसीएम कितना आएगा, nine, two plus three plus four कितना हो गया, चार तीन सात और दो नौ, नाइन बाई नाइन काट दो वन बार में, यानी इसका आंसर हो जाएगा वन। Thank you. अब उम्मीद है कि आप SSC GD में एक क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व कर लेंगे। Thank you, धन्यवाद।